डेरिवेटिव का पोजीशन कैसे समझ में आए, उस कॉन्सेप्ट को बोलते हैं Open Interest.
ओके।
ठीक है, एक एग्जांपल लेते हैं Open Interest समझाने के लिए। सपोज ये एक शेयर है, ठीक है, आ, इसका एक साइज है, एक शेयर नहीं है ये, ये सपोज 100 शेयर रिलायंस का एक ब्लॉक है कि derivatives में लॉट साइज होते हैं, वो एक ब्लॉक में ही आपको ट्रेड करना पड़ता है।
Hmm.
तो 100 शेयर रिलायंस का ये एक ब्लॉक है। तो मैंने कमिटमेंट दे दिया आपको कि मैं आपको 100 शेयर रिलायंस एक महीने बाद बेचूंगा एक सर्टेन प्राइस में। ये ले लीजिए कमिटमेंट, ये कमिटमेंट आपके पास है।
Right.
तो ये मार्केट है, उस मार्केट के अंदर में ये एक कमिटमेंट आ गया, इसको बोलते हैं एक कॉन्ट्रैक्ट जो मार्केट में आउटस्टैंडिंग है।
ओके.
किसके बीच में? मेरे और आपके बीच में।
राइट.
क्या मैं आपको जानता हूं, आप मुझे जानते हैं?
नहीं।
नहीं। क्लियरिंग कॉर्पोरेशन है बीच में जो ये कार्य कर रहा है, हम एक दूसरे को नहीं जानते हैं, पर हमारे बीच में जो एक कॉन्ट्रैक्ट हुआ वही कॉन्ट्रैक्ट मार्केट में आउटस्टैंडिंग हो गया।
हम्म। राइट.
ठीक है, अब सपोज आपको लगा कि यार ये रिलायंस मैं नहीं रखूंगी, मैं किसी और को दे देती हूँ।
ओके. हम्म।
तो सपोज आपने किसी और को दे दिया, उनको दे दीजिए, वो ले लिए, आप हट गए पिक्चर से।
हम्म। राइट. हम्म हम्म हम्म।
हाँ, सामने वाले के पास में वो कॉन्ट्रैक्ट चला गया है और मेरे पास तो है ही, तो कॉन्ट्रैक्ट कितना रह गया?
हम्म। हम्म। एक।
एक। ट्रेड कितना हो गया?
दो।
दो।
राइट।
तो number of outstanding positions in the market, basically हमारे तुम्हारे बीच में जो कॉन्ट्रैक्ट्स हुए या मल्टीपल लोगों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं, ऑब्वियसली हर कॉन्ट्रैक्ट में दो पार्टी होते हैं, बट यही कॉन्ट्रैक्ट इधर से उधर, उधर से इधर होता जाएगा, जिसमें वॉल्यूम बहुत हो जाएंगे, बट कॉन्ट्रैक्ट तो अल्टीमेटली एक ही है।
हम्म। राइट।